Hey guys, welcome back to my channel, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे So friends, आज की वीडियो में मैं आप से share करूँगी कि आप अपने YouTube वीडियो के लिए Memes and Funny Clips वगेरा कहां से डाउनलोड कर सकते हैं और फिर आप उनको अपनी वीडियो में आराम से यूज कर सकते हैं जैसे कि आपने बहुत सारे YouTubers को देखा होगा, वो अपनी वीडियो में बीच-बीच में Memes and Movies की Clips वगेरा यूज करते हैं जिससे कि उनकी YouTube वीडियो देखने में और ज्यादा Interesting लगती है और ज्यादा Presentable लगती है लेकिन दोस्तों में डर लगता है कि कहीं हम अपनी वीडियो में Memes and Funny Clips वगेरा यूज करेंगे तो हमारी वीडियो में Copyright Claim या Copyright Strike ना आ जाए तो मैं आज आपसे दो Method शेयर करूँगी जिससे कि आप अपनी वीडियो में Memes and Funny Clips वगेरा डाउनलोड करके यूज करेंगे तो आपकी वीडियो में कोई भी Copyright Claim या Copyright Strike नहीं आएगा आप बेफिक्र होकर डाउनलोड कर सकते हैं और फिर अपनी वीडियो में आप आराम से यूज कर सकते हैं तो दोस्तो वीडियो को पूरा end तक देखते रहें और एक भी step skip ना करें और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है, interesting लगती है और useful लगती है तो वीडियो को like जरूर कर दी और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में bell button भी press करें जिससे आपको मेरे new videos के update मिलती रहेगी और आप मुझे Instagram पर भी follow कर सकते हैं, so yeah let's get started So friends अगर आप कोई भी funny meme या फिर किसी भी movie का funny dialogue या फिर clip डाउनलोड करके अपनी video में use करना चाहते हैं, तो आप उसको directly YouTube से ही download कर सकते हैं लेकिन आपको YouTube से directly ऐसे ही download नहीं कर लेना है आपको उसके लिए कुछ settings करनी है, उसके बाद ही आप उसको download करके अपनी videos में use करें, otherwise फिर आपकी video में copyright claim आने की chances हो सकती है तो आपको जो setting करनी है, वो मैं आपसे share कर देती हूँ तो जैसे माल लीजी आपको Sanjay Dutt वाला funny meme आजकर बहुत viral हो रहा है, नहीं वाला वो आपको download करना है, तो आप उसको सबसे पहले यहाँ पर search कर ले संजदत memes, तो आप जैसे इसको search करेंगे, यहाँ पर सारे videos आजाएंगे अब आपको एक setting करनी है, यहाँ पर आपको जो three dots को option दिख रहा है, इस पर आपको click करना है and then आपको filters वाले option पर click कर देना है, अब आपको यहाँ पर creative comments वाले option पर click करके इसको apply कर देना है, तो दोस्तो अब जो इसमें memes यहाँ पर आपको show होंगे, यह आप reuse कर सकती है तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर यह संजदत का नहीं वाला meme आपको show हो रहा है, आप इसको click करें और आप इसको download कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले आप एक बार description में जाकर के जरूर चेक कर लें यहाँ पर आपको यह चेक करना है कि license के सामने creative commerce attribution license होना चाहिए मतलब कि यहाँ पर reuse allow कर रखा है इन्होंने, तो आप इसको download करके अपनी videos में use कर सकते हैं बड़े ही आराम से, आपकी video में कोई भी copyright claim नहीं आएगा तो दोस्तों यह था हमारा पहला तरीका कि आपको जो भी funny meme या फिर video clip चाहिए आप उसको YouTube पर ही search करके, उसको download करके and then अपनी video में use कर सकते हैं अब मैं आपसे दूसरा method share कर देती हूँ, कि आप funny meme कहां से download कर सकते हैं तो दोस्तों उसके लिए आपको यहाँ पर Google Chrome open करना है and then आपको यहाँ पर search कर लेना है vlipsy.com यह एक website है, यहाँ पर आपको बहुत सारे funny memes and clips मिल जाएंगी तो आपको इसमें से जो भी अच्छा लगता है, आप उसको play करके देख सकते हैं and then आप उसको अपनी video में आराम से download कर सकते हैं तो माली जी यह वाला एक बहुत जादा famous चल रहा है इस time पर तो मैं इसको ही आपको download करके दिखा देती हूँ तो आपको यह जो second वाला option दिख रहा है आपको इस पर simply click कर देना है and यह यहाँ से download होने लगेगा तो दोस्तो download होने के बाद यह आपकी phone की gallery में save हो जाएगा उसके बाद आप इसको अपनी किसी भी video में बड़े ही आराम से use कर सकते हैं तो दोस्तो I hope आपको वीडियो useful लगी होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like जरूर कर दें और अगर आप चैनल पर नए है तो please चैनल को subscribe करें और साथ में bell बटन भी प्रेस करें जिससे आपको मेरे new videos के update मिलती रहेगी और आप मुझे Instagram पर भी follow कर सकते हैं So friends मिलते हैं next video में Thank you so much for watching Bye